नमस्कार, आप सभी का स्वागत है TNP NEWS पे। मैं हूं आपके साथ निधि उपाध्याय। नजर डाल लेते हैं बिहार की खबरों पर। लालू यादव और तेजस्वी यादव के चहेते विधायक अनंत सिंह के दिन खराब चल रहे हैं। उनके पैतृक घर से ए के फोर्टी सेवन राइफल और ग्रेनेड की बरामदगी मामले में कोर्ट ने उन्हें दोषी माना है। दरअसल राष्ट्रीय जनता दल के इस बाहुबली विधायक को जिन धाराओं में दोषी ठहराया गया है उनमें सात साल या इससे भी अधिक की सजा हो सकती है। वहीं आर्म्स एक्ट की कुछ धाराओं में उम्र कैद की सजा भी हो सकती है। सेना की ओर से चार साल के लिए युवाओं को अग्निवीर के तौर पर भर्ती करने वाली Agneepath Scheme का विरोध शुरू हो गया है और इसकी शुरुआत बिहार से हुई है, जहां बक्सर में युवाओं ने ट्रेन पर पत्थर फेंके हैं तो वहीं मुजफ्फरपुर में लोग सड़कों पर उतर आए हैं। बक्सर में आक्रोशित युवाओं ने ट्रेन पर पथराव किया। जानकारी के मुताबिक पटना जा रही पाटलिपुत्र एक्सप्रेस पर पथराव किया गया और इसी बीच काशी पटना जनशताब्दी एक्सप्रेस करीब 18 मिनट तक प्लेटफॉर्म पर रुकी रही और इससे रेल प्रशासन और यात्री परेशान दिखे। बिहार के छह जिलों के सात अस्पतालों में ब्लड बैंक और दो जिलों में डे केयर सेंटर खोले जाएंगे और इसी कड़ी में स्वास्थ्य मंत्री ने पटना में विश्व रक्तदाता दिवस के मौके पर कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस दौरान उन्होंने कहा कि पटना सिटी के गुरु गोविंद सिंह अस्पताल, बाढ़ के अनुमंडल अस्पताल और गया और दरभंगा समेत कई जिलों में अगले एक साल के भीतर ब्लड बैंक बनेंगे और साथ ही गया और भागलपुर में डे केयर सेंटर भी जल्द शुरू किए जाएंगे। बिहार पुलिस प्रशासन ने दो साल पहले जारी सिपाही पद से लेकर इंस्पेक्टर पद तक के तबादले संबंधी आदेश को रद्द कर दिया है। साल 2020 में तत्कालीन डीजीपी ने तबादले का यह आदेश लागू किया था। अब मौजूदा डीजीपी एसके सिंघल ने उस आदेश को रद्द करने का फैसला लिया है। इस संबंध में फरमान भी जारी कर दिया गया है। अब पुलिसकर्मियों के तबादले दो साल पहले जारी हुई आदेश संख्या तीन सौ पंद्रह बटे दो हजार बीस के तहत नहीं होंगे। कटिहार के कुर्सेला थाना क्षेत्र में उस वक्त हड़कंप मच गया जब प्रसव के बाद एक महिला की दर्दनाक मौत हो गई। बता दें कि महिला को उसके परिजनों ने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में प्रसव कराने के लिए भर्ती कराया था। बता दें कि महिला को उसके परिजनों ने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में प्रसव कराने के लिए भर्ती कराया था। वहीं बच्चे को जन्म देने के बाद महिला की तबीयत खराब हो गई, जिसके बाद उसे इलाज के लिए हायर सेंटर ले जाया जा रहा था, जहां रास्ते में ही उसकी मौत हो गई। वहीं आक्रोशित परिजनों ने एम्बुलेंस में पड़े शव के साथ अस्पताल में जमकर हंगामा कर तोड़फोड़ शुरू कर दी। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले को शांत कराया और परिजनों ने अस्पताल कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। बिहार में मौसमी परिस्थितियां बदल रही हैं। राज्य का नया हीट स्पॉट अब बक्सर हो गया है। अब तक गया और औरंगाबाद ही भीषण गर्मी के लिए चर्चा में रहते थे, लेकिन इस बार बक्सर में सबसे ज्यादा हीट वेव का असर रहा। मौसम विभाग की माने तो आने वाले समय में बिहार में गर्मी का प्रकोप और ज्यादा देखने को मिलेगा और साथ ही बक्सर की परिस्थितियों में भी किसी भी तरह का कोई बदलाव नहीं होगा। वहां पर तापमान की स्थिति ऐसे ही बनी रहेगी। बिहार बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए TNP NEWS और खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी लॉगिन कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot T N P news dot in. नमस्कार।